अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं shaheda परवीन हाज़िर हूँ एक और नई रेसिपी के साथ। फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे mutton chap biryani. फ्रेंड्स, कई दिनों से वीडियो नहीं बनाया, आप सब कैसे हैं? उम्मीद है अच्छे होंगे। मैं थोड़ा सा बिज़ी थी इसलिए वीडियो नहीं बना पाई। तो फ्रेंड्स, mutton chap biryani की रेसिपी लेके आई हूँ। अगर रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। mutton chap biryani बनाने के लिए यहाँ पर मैंने ढाई सौ ग्राम चाप लिया है और इसे अच्छे से वॉश करके मैंने रखा है। और अब यहाँ पर ये गैस पे मैंने ये कुकर रख दिया है और इस कुकर में मैंने ये जो चाप आपको दिखाई थी इसमें ऐड कर दिया है। और ये खुशबू के कुछ मसाले हैं जिसमें एक टुकड़ा दालचीनी का है, दो हरी इलायची है, दो से तीन लौंग हैं और ये तेज़पत्ता है और एक बड़ी इलायची भी है इसमें और ये, ये जावित्री है एक टुकड़ा और साथ ही में तीन से चार हरी मिर्च है, वैसे ये बीच से मैंने काट के इसमें ऐड किया है। और इसी के साथ नमक एक छोटा चम्मच भर के ऐड किया है। नमक आप अपने हिसाब से कम और ज़्यादा कर सकते हैं। और इसी के साथ यहाँ पर मैंने डेढ़ टेबल स्पून भर के इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट ऐड किया है। और अब हाफ कप पानी इसमें मैंने ऐड किया है। और यहाँ पर कुछ नींबू के टुकड़े मैंने इसमें ऐड किए हैं, दो से तीन। और साथ ही में आइए चावल का पानी देख लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर डेढ़ लीटर पानी लिया और इसमें कुछ मटर मैंने पहले से ही ऐड कर रखी है। और साथ ही में खुशबू के कुछ मसाले लिए जिसमें लौंग, हरी इलायची, बड़ी इलायची, दालचीनी का टुकड़ा और ये तेज़पत्ता है। तो साथ ही में मैंने यहाँ पे इसमें थोड़ा सा एक चम्मच लेमन जूस ऐड किया है और हाफ हाफ स्पून मैंने इसमें ज़ीरा ऐड किया है और नमक ऐड किया है। तो चावल का पानी रेडी हो चुका है और इसी के साथ यहाँ पर मैंने ये तवा गैस पे रख दिया था और चार से पाँच चम्मच इसमें तेल ऐड किया है और दो सॉरी तीन से चार छोटे साइज़ के प्याज मैंने काट लिए हैं और इसे प्याज को हम गोल्डन ब्राउन होने देंगे। तो प्याज यहाँ पे गोल्डन ब्राउन हो चुका है और यहाँ पर तब तक के कुकर में दो से तीन सीटी मैंने ले ली थी, तो इसे मैंने ढक्कन हटा दिया है। और आइए देख लेते हैं कि मीट हमारा गल गया है या नहीं। तो यहाँ पर मीट अच्छे से गल चुका है और इसी के साथ यहाँ पर मैंने ये कढ़ाई गैस पे रख दी है और जो प्याज था वो मैंने फ्राई कर लिया था और उसका बचा हुआ तेल और इसमें मैंने दो से तीन चम्मच अलग से और तेल फ्रेश इसमें डाला था। तो तेल यहाँ पे हो गया था, तो जो मीट गल चुका था उसे मैंने इस तेल में ऐड किया है।
और इसी के साथ यहाँ पर एक छोटा चम्मच भर के मैंने लाल मिर्च का पाउडर ऐड किया था और एक चम्मच भर के मैंने बिरयानी मसाला ऐड किया था और थोड़ा सा इसमें मैंने एक छोटा चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर ऐड किया था और यहाँ पर तीन से चार टमाटर मैंने इसमें ऐड किए थे। थोड़ा सा एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर ऐड किया था और जो प्याज मैंने फ्राई करके रखा था, आपने देखा था, उसे भी मैंने इसमें ऐड कर दिया है। सो फ्रेंड्स, सभी मसाले मैंने इसमें ऐड कर दिए हैं और अब बस गोश्त तो पहले से ही गल चुका था तो बस अब हम इसे बहुत ही अच्छी तरह से भून लेंगे। और फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसमें से तेल रिलीज़ हो गया है मीट काफ़ी अच्छे से भुन चुका है। तो जो गोश्त को गलाने में पानी बचा था, मैंने वही पानी इसमें ऐड कर दिया है। और इस बीच मैंने फ्लेम को गोश्त को भूनते हुए हाई रखा था और यहाँ पर वही पानी मैंने इसमें ऐड कर दिया है और इसमें बस हम एक बॉयल आने देंगे। और यहाँ पर एक बॉयल आ चुका है, आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर बिरयानी की अखनी काफ़ी अच्छे से रेडी हो चुकी है और मैंने यहाँ पर इसमें धनिया पत्ती ऐड की है। तो बस अब हम इसे एक साइड में कर देते हैं और आइए चावलों को देख लेते हैं तब तक के। तो फ्रेंड्स, मैंने इस चावल को, ये करीब साढ़े तीन सौ ग्राम चावल है, मैंने इसे पहले से ही तीन घंटे पहले भिगो के रखा था, ये बासमती राइस है। तो यहाँ पर जो पानी मैंने दिखाया था उसमें मैंने चावल ऐड कर दिया और इसमें एक बहुत ही अच्छा सा बॉयल आ गया है, आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर चावल हमारे 90 परसेंट कुक हो चुके थे और बाकी के 10 परसेंट दम में हो जाएंगे। तो जो अखनी मैंने रेडी करके रखी थी उसको मैंने इसमें ऐड कर दिया है। हाफ़ चावल मैंने इसमें बिछाए हैं और थोड़ी आधी अखनी मैंने इसमें ऐड की है और ऊपर से धनिया पत्ती इसमें ऐड किया है और इसी के साथ थोड़ा सा मैंने इसमें तला हुआ प्याज ऐड किया है। और अब मैंने चावल की दूसरी लेयर लगा दी है। और बाकी की बची हुई यखनी को मैंने इस दूसरी लेयर पे ऐड कर दिया है। और ऊपर से थोड़े से बाकी के बचे हुए चावल भी मैंने इस पे ऐड कर दिए हैं। और अब यहाँ पर आधा चम्मच भर के मैंने इसमें बिरयानी मसाला दोबारा से इस पर ऐड किया है। आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। और फूड कलर मैंने थोड़ा सा इसमें दो से तीन पिंच लेमन कलर का घोल के रखा था, वो भी इसमें ऐड किया है।
धनिया पत्ती ऐड की है। दो से तीन बूंद केवड़ा वाटर ऐड किया है। इससे बिरयानी में बहुत ही अच्छी खुशबू आती है। और यहाँ पर अब मैंने ये लेमन के कुछ स्लाइस इस पर लगा दिए हैं इस तरह से। तो यहाँ पर नीचे गैस पे मैंने ये तवा मोटा रख दिया है और ऊपर से इसे कपड़े से रैप करके इस पर एक भारी पत्थर रख दिया है और अब हम इसे पंद्रह से बीस मिनट तक के लो फ्लेम पे कुक होने देंगे। तो यहाँ पर पंद्रह से बीस मिनट हो गए और ये देखिए मैंने ढक्कन हटा दिया है और बिरयानी हमारी काफ़ी अच्छे से बाकी के टेन परसेंट जो बचे थे वो भी अच्छे से कुक हो चुकी है। आप देख सकते हैं इसमें एक, इससे एक बहुत ही अच्छी सी खुशबू आ रही है। तो चलिए इसे इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने ये बोल ले लिया है और इसमें मैंने बिरयानी को ऐड किया है। और फाइनली यहाँ पर हमारी mutton chap biryani बन के काफ़ी अच्छे से तैयार हो चुकी है। आप देख सकते हैं, आप इसे सलाद के साथ, रायते के साथ इसका मज़ा ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स अगर रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा और मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी। तो इंशाल्लाह एक और नई रेसिपी में जल्दी ही मिलूँगी। तब तक के लिए बाय, अल्लाह हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम।